सामचार मिली है, हम लोग भी ये जानते हैं बरसात का समय है, काफ़ी अब नॉर्मल वर्षा हुई है, इसलिए पुल के गिरने का सिलसिला है, लेकिन उसके बावजूद भी पुल क्यों गिरा है इसकी जांच के लिए यहाँ के मुख्यमंत्री बहुत संवेदनशील हैं। हिंदुस्तान आस्थाओं का देश है, यहाँ पर बहुत प्रकार के बाबाएँ हैं, न बुलाने पर भी बहुत लोग आ जाते हैं, वो नहीं प्रशासन से मदद लिए बावजूद उसके उत्तर प्रदेश की सरकार सख्त है और आवश्यक कार्रवाई कर रही है।
नमस्कार, स्वागत है आपका deswanews में और मैं आपके साथ राज नंदी। देखिए, Bihar में लगातार जो आपराधिक घटनाएं हैं बढ़ रही है। बात करें पुल की, पुल के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है और हम आपको बता दें कि लगातार पुल गिर रहे हैं, इस पे विपक्ष भी कटाक्ष कर रही है। ऐसे में हम आपको बता दें jitan ram manjhi आज patna एयरपोर्ट पे पहुंचे और उनसे जब सवाल पूछे गए बढ़ते आपराधिक घटनाओं के बारे में और जो Bihar में लगातार पुल गिर रहे हैं उसके बारे में, तो उन्होंने भी साफ तौर पे सरकार का, Bihar सरकार का समर्थन करते हुए कहा कि बीते दिन Bihar सरकार ने बैठक बुलाई थी जिसमें इन तमाम मुद्दों पे बात हुई है और जो Bihar सरकार है उन्होंने भी कहा है कि जल्द से जल्द इस पे जांच होगी। आप खुद ही सुन लीजिए क्या कुछ कहते नजर आ रहे हैं jitan ram manjhi.
एकदम अस्थिर से आप लोग तो ऐसा झगड़ा कर देते हैं कि लगता है कि इधर युद्ध होने जा रहे हैं।
मांझी जी, ये जिस तरीके से Bihar में लगातार पुल गिर रहे हैं, उसको लेकर क्या कहिएगा?
अस्थिर से आप लोग बोलिए, जवाब मिलेगा, जल्दीबाजी मत कीजिए।
Bihar में लगातार है वो पुल गिरते जा रहे हैं, दस से पंद्रह दिन के अंदर कई पुल गिर गए, क्या लगता है?
samachhar मिली है, हम लोग भी ये जानते हैं बरसात का समय है, काफ़ी अब नॉर्मल वर्षा हुई है, इसलिए पुल के गिरने का सिलसिला है, लेकिन उसके बावजूद भी पुल क्यों गिरा है इसकी जांच के लिए यहाँ के मुख्यमंत्री बहुत संवेदनशील हैं। कल ही उन्होंने बैठक ली है और सख्त निर्देश दिया है कि अगर इसमें कहीं किसी प्रकार की गड़बड़ी हुई है उस पर आवश्यक कार्रवाई किया जाए और कड़ी कार्रवाई की जाए।
ये हाथरस में जिस तरीके से जो घटना घटी उसको लेकर क्या कहिएगा? एक सौ इक्कीस लोगों की जान चली गई।
देखिए देखिए हिंदुस्तान आस्थाओं का देश है, यहाँ पर बहुत प्रकार के बाबाएँ हैं, न बुलाने पर भी बहुत लोग आ जाते हैं। ये प्रशासन को चाहिए था वहाँ पर कि जब संख्या मात्र अस्सी हज़ार के थी, जुट गए अढ़ाई लाख, तो उसको मैनेज करना चाहिए था। या सेवादार लोग थे जो प्रबंधक थे, उनको इसके एहसास अगर थी तो प्रशासन से मदद लेना चाहिए था, वो नहीं प्रशासन से मदद लिए बावजूद उसके उत्तर प्रदेश की सरकार सख्त है और आवश्यक कार्रवाई कर रही है, गिरफ्तारियां चल रही है, बाबा का भी खोज के लिए इनाम घोषित किया गया है।
तो आपने साफ तौर पे सुना jitan ram manjhi का कहना था हाथरस जो घटना हुई है उसके बारे में वो उन्होंने भी क्या कुछ कहा और जिस तरीके से लगातार Bihar में पुल गिरते जा रहे हैं उसके बारे में वो उन्होंने क्या कुछ कहा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए deswanews. धन्यवाद।